हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डेली जी के पॉइंट में। आज मैं यहाँ पर आपके लिए लाया हूँ एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी, जो कि आपने राजस्थान बेरोजगारी भत्ता, जो अभी यहाँ पर एक और प्रोसीजर यहाँ पर चालू हुआ है, ये पहले भी था लेकिन अब इसमें थोड़ा इंक्रीमेंट कर दिया है। यहाँ पर बहुत से लोगों को इसके बारे में शायद नहीं पता होगा कि बेरोजगारी भत्ता भी यहाँ पर मिलता है, यानी कि जो बेरोजगार युवा हैं, जो स्नातक पास कर चुके हैं, उनके लिए जो बेरोजगारी भत्ता मिलता है सरकार के द्वारा, उससे आपको थोड़ी राहत मिलेगी। जैसे आपका कोई आप स्ट्रगल कर रहे हैं अभी नौकरी के लिए या सरकारी गवर्नमेंट जॉब के लिए, तो उसमें आपको थोड़ा फ़ायदा मिलेगा इससे। ये इस वीडियो का उद्देश्य सिर्फ यही है कि आपको यहाँ पर जो बेरोजगार युवा हैं उनको कुछ फ़ायदा मिल सके आपको सरकार की तरफ से। तो यहाँ पर इसलिए ये मैं वीडियो यहाँ पर बनाने जा रहा हूँ। ये इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको जो बेरोजगार भत्ता मिलेगा उसका प्रोसीजर क्या है, किन युवाओं के लिए कितने साल तक मिलेगा, आपकी आयु सीमा क्या होनी चाहिए और कितने रुपए मिलेगा, आपको जो आवेदन करना है वो कैसे करना है, वो सारी चीज़ मैं यहाँ पर आपके लिए बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आपके लिए। पहले तो यहाँ पर राजस्थान बेरोजगारी भत्ता आपके लिए जो अभी इंक्रीमेंट किया है, यहाँ पर पहले ये था आपका सात सौ रुपये था, लेकिन अब जो इसमें इंक्रीमेंट कर दिया है ये आपके लिए यहाँ पर अब कर दिया है पैंतीस सौ रुपये प्रति माह। पैंतीस सौ रुपये प्रति माह यहाँ पर ये कर दिया गया है। ऑनलाइन इसमें आवेदन है, इसमें आपको कोई भी ब्रांच में जाने की आवश्यकता नहीं है, आपको कोई भी ऑफिस में या कार्यालय में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे ऑनलाइन, आप अगर जानते हैं खुद तो आप खुद भी कर सकते हैं। इसमें मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा, आप खुद भी यहाँ पर घर बैठ के कर सकते हैं। इसमें ऑनलाइन आवेदन है, अगर आप खुद नहीं कर सकते हो तो आप ऑनलाइन ई मित्र पर जाके करवा सकते हैं। मैं आपको इसमें स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दूंगा। तो चलिए मैं आपको इसमें पहले कुछ और चीज़ें बता देता हूं जो कि राजस्थान बेरोजगारी भत्ता से संबंधित हैं। यहाँ पर आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है इन चीज़ों को भी। तो चलिए मैं ले चलता हूँ आपको राजस्थान बेरोजगारी भत्ता योजना 2018-19, अब पैंतीस सौ रुपये प्रति माह, जो कि पहले सात सौ रुपये थी, अब उसमें जो इंक्रीमेंट हुआ है वो पैंतीस सौ रुपये कर दिया गया है। राजस्थान सरकार द्वारा स्नातक पास अभ्यर्थियों हेतु प्रोत्साहन योजना, योजना का नाम इसमें आपको दे रखा है मुख्य राजस्थान मुख्यमंत्री बेरोजगार भत्ता एवं अक्षत योजना। इसका दूसरा नाम भी है अक्षत योजना। ये आपके करंट का क्वेश्चन भी बन सकता है, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जीके का क्वेश्चन भी बन सकता है कि अक्षत योजना क्या है, तो आप इसको भी एक बार याद कर लीजिए। इसमें आपको योजना का उद्देश्य मैं आपको बता देता हूँ। इसमें योजना का उद्देश्य है राजस्थान के मूल निवासी जिन्होंने स्नातक पास कर रखी है को राजस्थान सरकार द्वारा प्रत्येक माह पुरुष एवं महिला, इसमें कोई भी हो या फीमेल हो या मेल हो, दोनों के लिए पैंतीस सौ रुपये प्रति माह कुल दो वर्ष तक अधिकतम पुरुष एवं महिला हेतु चौरासी हजार रुपये की राशि अभ्यर्थी के खाते में प्रदान किए जाएंगे। इसमें जो आपके नियम या शर्तें हैं जो भी हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर इसमें आपको पहले अभ्यर्थी राजस्थान का मूल निवासी होना ज़रूरी है, यानी कि जो उसका मूल निवास है वो राजस्थान का होना ज़रूरी है। परिवार की कुल वार्षिक आय अधिकतम दो लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। जिस भी परिवार की आय दो लाख से अधिक है तो उसको ये भत्ते का लाभ नहीं मिलेगा। इसमें आपकी जो परिवार की आय है वो ओनली दो लाख से कम होनी चाहिए, तभी इसका लाभ उठा सकते हैं। अभ्यर्थी स्नातक पास बेरोजगार होना ज़रूरी है, यानी कि उसने स्नातक कर रखी है तो वो ही इस फॉर्म को भर सकते हैं। अंतिम वर्ष में अध्ययनरत अभ्यर्थी इस योजना हेतु पात्र नहीं है, या किसी की जैसे फाइनल ईयर चल रही है तो वो इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये मैंने आपको पहले बता दिया, इस योजना को अक्षत योजना के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट जो इसमें है, अभ्यर्थी राजस्थान सरकार की अन्य जन कल्याणकारी योजना का लाभ नहीं ले रहा हो, यानी कोई और अगर योजना है जिसमें आप लाभ ले रहे हो तो वो इसको नहीं भर सकते। यानी अभ्यर्थी ने कोई छात्रवृत्ति ली है तो उस खाते का विवरण बेरोजगारी भत्ते में ना दें। यानी कि अगर आप कोई छात्रवृत्ति ले रहे हो, जैसे आपका कोई एसबीआई अकाउंट है और उसमें आप छात्रवृत्ति ले रहे हो, तो उस अकाउंट को यहाँ पर ना जोड़ें। आप अगर चाहते हो कि ये अप्लाई करें आप, तो इसमें आप दूसरा खाता जोड़ें। ये ज़रूरी चीज़ें मैं आपके लिए इसलिए बता रहा हूँ, आप दूसरा खाता जोड़ें, वो खाता आप नहीं जोड़ें जिसमें आपकी छात्रवृत्ति आ रही है। एक ही परिवार के अधिकतम दो अभ्यर्थी आवेदन हेतु पात्र हैं, यानी कि एक ही परिवार के ओनली दो अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं इसमें। अभ्यर्थी के पास एसबीआई बैंक का खाता होना ज़रूरी है। ओनली इसमें एसबीआई बैंक का खाता मांगा है, इसमें कोई और बैंक का खाता नहीं चलेगा। यदि अभ्यर्थी ने पूर्व में एसबीआई या एसबीबीजे बैंक में खाता खुलवा रखा है तो वो भी मान्य होगा, क्योंकि अब एसबीबीजे और एसबीआई सारी मर्ज हो चुकी हैं, तो इसलिए यहाँ पर एसबीबीजे भी मान्य है। इसमें आगे है, बेरोजगार भत्ता हेतु आवेदन पूर्ण रूप से ऑनलाइन है। ये मैंने पहले ही बता दिया है, ये पूरा प्रोसीजर ऑनलाइन होगा, रोजगार कार्यालय में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जिन अभ्यर्थी ने इस योजना का पंजीकरण एवं भत्ता आवेदन पहले से कर रखा है एवं भत्ता एक साल का प्राप्त कर लिया है, उन अभ्यर्थियों को भत्ता रिन्यू कराना जरूरी है। यानी कि जो ले रहे हैं, यानी पहले से योजना का योजना का लाभ ले रहे हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए इस योजना को रिन्यू कराना जरूरी है। भत्ता रिन्यू हेतु संबंधित ई मित्र पर संपर्क करें, यानी कि आप ई मित्र पर जाके आप ये रिन्यू करवा सकते हो। इसमें जो आपकी उम्र मांगी है, यानी कि जो आयु है, इस योजना हेतु सामान्य वर्ग व ओबीसी के अभ्यर्थी की अधिकतम आयु 30 वर्ष है, यानी जनरल और ओबीसी के लिए इसमें 30 वर्ष है।
आयु की गणना आवेदन तिथि से की जाएगी, यानी कि जब आप आवेदन करेंगे तो उससे आपकी 30 वर्ष तक मान्य की जाएगी। एससी व एसटी को आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दे है। इसमें आपको अब मैं बता देता हूँ, इसमें जो आपके लिए जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो आपके लिए मैं बता देता हूँ आपके लिए क्या-क्या चीज़ ज़रूरी है जो आप ऑनलाइन अप्लाई करो तो ये सारी चीज़ें आप अपने पास रखना, जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहीं आए। इसमें आपके लिए मेन ज़रूरी है यहाँ पर आधार कार्ड हो, आपका भामाशाह कार्ड जो आपका बनता है परिवार का पूरे का, वो होना ज़रूरी है। और आपकी जो S S O I D है, Rajasthan single sign on S S O I D होना ज़रूरी है। इसमें आप मूल निवास प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, वो आपके पी डी एफ के फॉर्मेट में होनी चाहिए। आपकी टेंथ की मार्कशीट वो भी आपके पी डी एफ फॉर्मेट में होनी चाहिए। ग्रेजुएशन मार्कशीट वो भी आपके पी डी एफ फॉर्मेट में होनी चाहिए। आप अपना एस बी आई बैंक खाता, अकाउंट नंबर और I F S S C, I F S C code, ये आपके लिए ज़रूरी है। यहाँ पर एक होता स्वयं घोषणा पत्र, आवेदन के बाद डाउनलोड करना पड़ेगा स्वयं घोषणा पत्र। उसमें होता है आप अपना नाम वगैरह जो भी फोटो वगैरह चिपकाएंगे तो वह आपका स्वयं घोषणा पत्र होता है, उस पर आपके सिग्नेचर होंगे, वो भी आपको वहाँ पर डालना पड़ेगा और उसकी भी आपको पीडीएफ ही चाहिए, पीडीएफ होना उसकी ज़रूरी है। इसमें मैं अब आपको बताता हूँ आपका प्रोसीजर क्या है। आप जब ऑनलाइन अप्लाई करोगे तो उसमें आपका जो प्रोसीजर होगा वो क्या होगा। प्रोसीजर होगा आपका, इसमें आपको करना है पहले S S O I D, जिसने S S O I D बना रखी है उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप और जिन्होंने नहीं बना रखी है तो पहले वो S S O I D पर अपना रजिस्ट्रेशन करवाएं, फिर एस एस ओ लॉगिन करनी है। वहाँ पर आपके लिए एक एम्प्लॉयमेंट जो भी उसकी ऐप है उसमें आपको एम्प्लॉयमेंट ऐप मिलेगी, वहाँ पर जाना है आपको। वहाँ पर आपके लिए दो ऑप्शन होंगे, तो आपके लिए वहाँ पर जॉब सीकर, जॉब सीकर पर जाना है और न्यू रजिस्ट्रेशन, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पर आपको ये करने के बाद आप जॉब सीकर रजिस्ट्रेशन डिटेल भरें और रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त करें। आपके लिए वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मेल पर या आपके फ़ोन नंबर पर आ जाएगा, लेकिन आप उसको एक बार लिख ज़रूर लें, क्योंकि ये एक बार होने के बाद दोबारा अप्लाई आप नहीं कर सकते हो। ये एक ही बार बनता है, तो इसलिए आप इसको लिख लें एक बार। रजिस्ट्रेशन नंबर को आप अपने पास लिख कर ज़रूर रख लें, जिससे कि आपको बाद में दिक्कत नहीं आए। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको दोबारा लॉगिन करना है S S O I D और दोबारा से एम्प्लॉयमेंट पर क्लिक करना है दोबारा से। फिर आपको वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपके लिए पूरा आपका जो भरा हुआ फॉर्म है वो दिखेगा। वहाँ से आपके लिए एक वहाँ मिलेगा UNEMPLOYMENT ALLOWANCE. आपके ऊपर आप देखेंगे तो आपको UNEMPLOYMENT ALLOWANCE दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर आप फॉर्म भरें, आपका फॉर्म खुलेगा एक, आपको वो फॉर्म भरना है और आपसे जो डॉक्यूमेंट बताए गए थे वो आपको डॉक्यूमेंट वहाँ पर अपलोड करने हैं। जो भी डॉक्यूमेंट आपसे मांगे हैं, जो मैंने आपको पहले बता दिए हैं, वो डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पर अपलोड करने पड़ेंगे। फिर उसके बाद आप सबमिट करना है, आपको फाइनल सबमिट करना है।
फाइनल सबमिट करने के बाद आपका आवेदन हो गया है। वहाँ पर अप्रूव्ड आ जाएगा, यानी कि आपके एक या दो दिन में अप्रूव्ड लिखा आ जाएगा, तो आपका मान लेना कि आपका आवेदन पूर्ण रूप से हो चुका है। इसमें मैंने अभी आपको यहाँ पर ओनली आपको ऐसे ही डिटेल में बताया है, लेकिन मैं आपको अभी एक वीडियो इसकी ऑनलाइन आपका पूरा प्रोसीजर कंप्यूटर पर करके बताऊंगा। इसके बाद जो वीडियो डालूंगा वो पूरी कंप्यूटर पर करके बताऊंगा, यानी कि एक बेरोजगार भत्ता का फॉर्म आपको भर के दिखाऊंगा। उसके बाद आप देख लेना वो फॉर्म जैसे मैं भरूंगा आप उसी तरह से आप भर लेना, जैसे मैं आपको बताता जाऊंगा वहाँ पर आपको कैसे कैसे भरना है एक बार, क्योंकि इसमें कोई भी अगर प्रॉब्लम हो गई तो ये आपके लिए दोबारा नहीं भरा जाएगा, इसलिए आप इसको ध्यान से भरें। आप जो मैं दूसरी वीडियो डालूंगा उसकी, उसमें आपको मैं पूरा प्रोसीजर कंप्यूटर पर बताऊंगा, जिससे कि आपको कोई परेशानी ना हो। तो कृपया उस वीडियो को भी आप देख लें। और आपके जो इसमें मैंने बताया था, एक आपके यहाँ पर जो फॉर्म था ये वाला स्वयं घोषणा पत्र, इसकी लिंक मैंने आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहाँ से आप ये डाउनलोड कर लें। अगर डाउनलोड आपसे नहीं होता है तो आप इसको टाइप भी करवा सकते हैं एम एस ऑफिस वर्ड में, आप जिसमें भी टाइप कर सकते हैं आप उसमें कर लीजिए, आप, आप करवा लीजिए किसी से, और आपसे वो प्रिंट निकलवा के उसमें आप अपनी फ़ोटो लगा के उसको स्कैन कर लीजिए और स्कैन करके उसमें आप डाल देना। आप फॉर्म भरें उसमें आप इसको डाल देना। अब मैंने आपको पूरा प्रोसीजर बता दिया यहाँ पर। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you friends.